Audio Jungle.
क्या कोई राज्य अपने ही भावी नागरिकों को काल के गाल में डाल सकता है? आप कहेंगे शायद ऐसा नहीं होगा, लेकिन ऐसा हो रहा है। न सिर्फ भारत सरकार बल्कि मध्य प्रदेश सरकार। झाबुआ जिले के थांदला के नवोदय विद्यालय के 250 से ज़्यादा छात्र छात्राओं को काल के गाल में समाने को मजबूर कर रहे हैं। बानगी आपको दे देते हैं, मैं खड़ा हूँ थांदला के नवोदय विद्यालय परिसर में और इस परिसर के बाहर नगर परिषद का ट्रेंचिंग ग्राउंड है। इस तस्वीर को आप देखिए, आपको मेरी बात एक एक शब्द सच नजर आएगी। इस तस्वीर को देखिए आप, यहाँ पर थांदला शहर का जितना भी कचरा है, प्लास्टिक है, सिंगल यूज प्लास्टिक है, गंदगी है, वो डंप की जाती है। थांदला से चार से पाँच किलोमीटर की दूरी पर है ये। और आप देखिए कुत्ते भी यहाँ पर मौजूद हैं, पक्षी भी मौजूद हैं। पूरी तरीके से जो जैम्स होते हैं, जैम्स का खजाना है यहाँ पर। और आप देखिए कि इसी डंपिंग ग्राउंड के पास आप देखिए कि नवोदय विद्यालय का कैंपस बना हुआ है। ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये रहवासी कैंपस है। यहाँ पर 250 बच्चे रहते हैं और वो स्कूल है जहाँ पर वो रह के पढ़ाई करते हैं। बीच में मैदान है जहाँ पर वो खेलते हैं। सवाल ये उठता है कि जब यहाँ पर डंपिंग ग्राउंड था तो यहाँ पर नवोदय विद्यालय क्यों बनाया गया, और अगर नवोदय विद्यालय यहाँ बना दिया गया तो ये डंपिंग ग्राउंड कहीं और शिफ्ट क्यों नहीं किया गया। कुल मिला के केंद्र सरकार का नवोदय विद्यालय और राज्य सरकार के नगर परिषद, इन दोनों के ईगो का टकराव 250 मासूमों पर भारी पड़ रहा है। देखिए ये हमारी special report।
Snow Music Studio. Snow Music Studio.
नगर पालिका थांदला के द्वारा यहाँ विद्यालय के बाजू में जो डंपिंग ग्राउंड किया गया है, जिससे छात्रों के स्वास्थ्य के ऊपर इसका बुरा असर हो रहा है। सबसे ज़्यादा बुरा असर धूपकाले में इस प्लास्टिक को यहाँ जलाया जाता है और पूरा धुआँ इस कैंपस में बना रहता है। साथ साथ बारिश के दिनों में ये जो यहाँ पर गंदगी फैलाई गई है, इसकी काफ़ी बदबू फैलती है, जिससे मक्खियों का साम्राज्य यहाँ पर बढ़ जाता है, जो बच्चों के स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल हानिकारक है।
जैसा कि सर ने हम <clears throat> बताया अभी कि हम लोग यहाँ इसी साल जनवरी में शिफ्ट हुए हैं और शिफ्टिंग के पहले ही हम लोग निरंतर एडमिनिस्ट्रेशन के संपर्क में रहे हैं ताकि उनको ये बताया गया है इन राइटिंग के ये जो ग्राउंड जो है वो किस प्रकार से हम सभी के लिए, बच्चों के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। और उन्होंने हमें ये आश्वासन भी दिया है कि अभी उनके द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं कि इस ग्राउंड को हटाने के लिए।
सर ये कचरा जब हम यहाँ पे यहाँ से जब आए थे स्कूल जब मतलब हम स्टार्ट हुई थी तब से ये कचरा है। और हमारे स्कूल ने मतलब काफ़ी लेटर नगर पालिका को बहुत बार बोला था कि इसका कुछ करें, लेकिन अभी तक इसका कुछ हो नहीं पाया है। और ये मतलब जब भी गर्मी गर्मी के टाइम इन ये जो कचरा आता है प्लास्टिक का, ये सब जला दिए जाते हैं वहाँ पे। तो इससे जो धुआँ आता है उससे हम मतलब ये पूरा धुआँ इस पूरे कैंपस में फैल जाता है। उससे मतलब हम काफ़ी मतलब प्रॉब्लम्स आती है। फिफ्टीन अगस्त की स्पीच में बो, मतलब बोला था कि प्लास्टिक मुक्त भारत बनाना है और यहीं देख लो इतना ज़्यादा ही कचरा हो रहा है। तो मेरी पीएम से अपील है कि हम मतलब हमारे लिए कुछ मतलब इस कचरे के लिए कुछ किया जाए ताकि हमारी पढ़ाई मतलब डिस्टर्ब ना हो पाए।
सर पास से नगर परिषद द्वारा कचरा हमारे स्कूल के पास में ही डंपिंग ग्राउंड है, वहाँ डाला जाता है, जिसकी वजह से जब गर्मियों में यही प्लास्टिक होता प्लास्टिक जलाया जाता है और प्लास्टिक से निकलने वाली हार्मफुल गैसेस ये पूरा इस उन गैसेस की वजह से हमारा पूरा कैंपस घिर जाता है, जिससे है ना सभी बच्चों को प्रॉब्लम होती है और इसकी वजह से बच्चों का स्वास्थ्य भी ख़राब होता है और यही चीज़ बारिश में भी इसका असर होता है। बारिश में इस समय कचरा सड़ने की वजह से यहाँ बदबू कुछ ज़्यादा ही फैल जाती है और यहाँ मक्खियाँ, मच्छर होते हैं और ज़्यादातर तो यहाँ मक्खियाँ होती है, जिसकी वजह से पूरा हमारा कैंपस बच्चे सब लोग डिस्टर्ब हो जाते हैं।
इस समस्या का सलूशन करने के लिए विद्यालय प्रशासन ने काफ़ी बार प्रशासन को लेटर लिखे। यहाँ तक कि भोपाल मंत्रालय से, शहरी विकास मंत्रालय से भी यहाँ पर नगर परिषद को लेटर आ चुका है। वहाँ के नगर अध्यक्ष यहाँ पर आए, उन्होंने सब कुछ वाचिंग की, हमको आश्वासन भी दिया, लेकिन आज दिन तक इसका कोई निराकरण नहीं कर पाए हैं। हमारे झाबुआ शहर के प्रशासन से, मुख्यमंत्री जी से, प्राइम मिनिस्टर से, जैसा कि सब हम लोग मतलब स्वच्छता मिशन चल ही रहा है, उस स्वच्छता पखवाड़े के तहत भी हमारी ये अपील है कि जल्दी हम लोगों के विद्यालय के आसपास भी स्वच्छता हो। आसपास के रोड से जाते हैं तो वही कचरे की थैलियाँ वगैरह उड़ती रहती है। हमारा मतलब एड्रेस भी ऐसा हो गया है अब तो कि नवोदय विद्यालय कचरे के पास, कचरे के ढेर के पास। हम।
बच्चे परेशान हो रहे हैं सर, वो बात सही है, चूँकि मेरा भी ये निवेदन है कि ये तत्कालीन कलेक्टर महोदय वसीम अख्तर साहब ने हमको 2004 के अंदर ये भूमि आवंटित की थी टेंचिंग ग्राउंड के लिए और तब से हम वहीं पे कचरे का जो एकत्रीकरण वगैरह जो करना है वो कर रहे हैं। दो तीन जगह देखी, बाकी वहाँ पे भी ग्रामीणों द्वारा, सरपंच द्वारा आपत्ति ही है तो पुनः निवेदन कर रहे हैं साहब कि हम अतिशीघ्र हमें जगह मतलब जो है उपलब्ध हो जाए और बच्चों को भी जो बीमारी वगैरह इससे जो है वो भी निजात मिले, क्योंकि बच्चों के भविष्य का सवाल है।
नहीं, मैं खुद वहाँ पे गया था, हमारी पूरे कांग्रेस पार्षदों की टीम हम गए थे, हमने देखा वहाँ पे और कुछ हद तक हमने कचरा ज़मीन में जेसीबी के माध्यम ज़मीन में गाड़ के उसको लेवलिंग करी है। पर ये बहुत गंभीर समस्या है, वहाँ पे ढाई सौ तीन सौ बच्चे वहाँ पे पढ़ाई करते हैं और उनकी बीमारी उनको हो इसके वो खिलवाड़ हम कर भी नहीं सकते। और समय समय पे नगर पालिका नगर परिषद की तरफ से शासन को लेटर जारी किया है। यह बहुत गंभीर मामला है। विधायक महोदय से आग्रह करके विधायक महोदय के माध्यम से कमलनाथ जी से भी इस बारे में बात करेंगे, क्योंकि सरकार की इसमें जो बदनामी नहीं हो और जल्दी जल्दी ये शासन हमको ज़मीन दे दे तो वहाँ पे हम शिफ्ट कर दें।
Audio Jungle.